अगर हम लोग average family की बात करें, average और below average family में क्या सिखाया जाता है? पहिया simple है, जाओ पढ़ो लिखो, है ना, अच्छे से पढ़ाई करो, पेपर दो, एक्जाम दो, अच्छे marks लेके पास हो जाओ, उसके बाद जो mark sheet आएंगी, उन mark sheets को लेके दर-दर की छोगरे खाओ, दके खाओ, नोकरी लगो, नोकरी लगने के बाद, सुबह नो से शाम को पांच बजे तक की जोग करो, शादी करो, घर पे आजाओ, बच्चे संबालो, घर संबालो, फूग यहाँ, लेकिन क्या आपने कभी सूचा और अपनी family में आप लोग उने देखा होगा, average family और below average family की बात कर रहा हूँ, जब घर पे खुदा ना खास्ता कोई बिमार हो जा इलाज में लाखो रुपे का करजा चर जाता है, यह बात सच है और आप अच्छी से जानते हो, आपके घर पे किसी की शादी है, एक बाप जानता है average family का एक बाप और below average family का एक बाप की बेटी की शादी का मतलब क्या होता है, कितना खर्चा होता है, और तब पूरी उमर ज और below average family निकलती है, लेकिन तब भी average family और below average family में पैसे कमाने का एक बहुत बड़ा जरिया, एक gold mine जिसे कहते हैं, उसके बारे में discussion ही नहीं होता है,